Hello B.Sc 1st year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, difference between saprophytic and parasitic fungi. ये आपके B.Sc 1st year Botany के first semester microbiology and plant pathology के अंदर ये आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है, माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी, उसी के अंदर ये पूछा जाता है। दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। स्टूडेंट को कंफ्यूज करने के लिए ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, व्हाट इज फैकल्टेटिव पैरासाइट या व्हाट इज फैकल्टेटिव सेप्रोफाइट, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, व्हाट इज ऑब्लिगेट पैरासाइट या व्हाट इज ऑब्लिगेट सेप्रोफाइट। कई तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कई तरह से डिफरेंस आपसे पूछा जा सकता है, स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है। यहाँ पर आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा अगर आप इस वीडियो को कंप्लीटली देखते हैं तो I am sure ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए, difference between saprophytic and parasitic fungi. सबसे पहले समझते हैं हम Parasitic fungi क्या होते हैं और Saprophytic fungi क्या होते हैं। Parasitic जो फंजाई होते हैं वो अपना भोजन यानी अपना जो फूड है वो जीवित ऊतकों से, चाहे वो प्लांट टिश्यू हो या एनिमल टिश्यू हो, हमेशा लिविंग टिश्यू से अपनी माइसीलियम के द्वारा जो हिस्टोरिया होता है उनके अंदर चूसकंग जो होते हैं वो उन कवक सूत्रों की सहायता से प्राप्त करते हैं, राइट। यानी एक बात पक्की है कि जो Parasitic fungi है वो लिविंग टिश्यूज से, चाहे वो प्लांट हो या एनिमल हो, उसी से प्राप्त करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें Saprophytic fungi की, तो ये हमेशा डेड ऑर्गेनिक मटेरियल से अपना फूड गेन करते हैं डिफ्यूजन के प्रोसेस के द्वारा, राइट। तो इन दोनों में मेन डिफरेंस क्या है कि ये जीवित जंतुओं को अटैक कर रहा है यानी लिविंग सेल्स पर अटैक कर रहा है, और ये जो है डेड ऑर्गेनिक मटेरियल पर अटैक कर रहा है। ये डेड ऑर्गेनिक मटेरियल से अपना फूड गेन कर रहा है और ये लिविंग मटेरियल से अपना फूड गेन कर रहा है। ये इनमें मेन डिफरेंस है। अब यहाँ पर obligate parasite, facultative parasite, obligate saprophyte या फैकल्टेटिव सेप्रोफाइट, इन दोनों टर्म्स का क्या मतलब होता है, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। देखिए ऑब्लिगेट पैरासाइट का मतलब हो गया डेफिनिट, निश्चित। ये ऐसे परजीवी होते हैं जो कि जीवित कोशिकाओं पर ही बढ़ते हैं, यानी कभी भी ये डेड ऑर्गेनिक मटेरियल को टारगेट नहीं करेंगे, मर जाएँगे लेकिन ये डेड ऑर्गेनिक मटेरियल पर भोजन नहीं करेंगे या उन्हें ग्रहण नहीं करेंगे या उन पर ग्रोथ नहीं करेंगे। लेकिन जो फैकल्टेटिव पैरासाइट होते हैं, इस प्रकार के जो फंजाई होते हैं वो फेवरेबल कंडीशन में तो जीवित कोशिकाओं पर ही अटैक करते हैं, लेकिन अगर कंडीशन अनफेवरेबल हो गया तो वो सेप्रोफाइटिक की तरह भी जीवन व्यतीत करते हैं, यानी वो डेड ऑर्गेनिक मटेरियल को भी वहाँ पर भी ग्रोथ कर जाते हैं, उन्हें भी अपना फूड की तरह यूज कर सकते हैं। समझ में आया? ओब्लिगेट पैरासाइट और फैकल्टेटिव में यही मेन डिफरेंस होता है। ऑब्लिगेट लिविंग से ही प्राप्त करता है और फैकल्टेटिव लिविंग से और नॉन लिविंग से दोनों से अपना फूड गेन कर सकता है। सेम यहीं पर ये सेम जो केस है वो यहाँ पर भी लाई करता है। ऑब्लिगेट सेप्रोफाइट क्या होते हैं? ये पूरी तरह से सेप्रोफाइट होते हैं, ये नॉन लिविंग से ही अपना फूड मटेरियल गेन करते हैं। जैसे राइजोपस होता है, रोटी के ऊपर आपने देखा होगा, अगर आप रोटी को किसी जगह पर छुपा दें, किसी जगह पर छुपा करके उसको रख दें, दो चार दिन बाद आप देखेंगे वहाँ पर एक जाले की तरह, जैसे मकड़ी का जाला होता है, इस तरह से राइजोपस फंजाई उस पर घेर लेता है, ब्लैक ब्लैक कलर का आपको दिखाई देगा। म्यूकर और सेप्रोलिग्निया एगेरिकस, ये ऐसे होते हैं जो पूरी तरह से ओब्लिगेट सेप्रोफाइट होते हैं। फैकल्टेटिव सेप्रोफाइट का मतलब समझते हैं, ये वास्तव में तो पैरासाइट है, लेकिन अगर मान लो कंडीशन कुछ ऐसी होता है, कई बार होस्ट की अनुपस्थिति में ये डेड ऑर्गेनिक मटेरियल को भी अपना फूड बना लेते हैं, यानी इनके पास ऑप्शन है कि अगर लिविंग चीज़ ना मिल रही हो तो नो नॉन लिविंग को खा करके अपना जीवन का व्यापन कर सकते हैं, जैसे टेफ्रीना डिफॉर्मिस। तो इस प्रकार से आज की इस वीडियो के अंदर हमने देखा कि सेप्रोफाइटिक और पैरासाइटिक में मेन डिफरेंस क्या होता है, ऑब्लिगेट पैरासाइट क्या है, फैकल्टेटिव पैरासाइट क्या है। I hope आपको अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।